हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Subconscious Motivation में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस बुक की playlist को स्टार्टिंग से वॉच नहीं किया है तो मेरी आपसे विनती है कि आप इस बुक की playlist को स्टार्टिंग से वॉच करें, तभी आपको ये वीडियो पूरे अच्छे तरीके से समझ में आएगी। और हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि मेरी आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, हम आज की अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरे उपद्रव। वैसे अब तक काफ़ी बातें साफ हो चुकी हैं और उनमें से सबसे महत्वपूर्ण यही कि आपके द्वारा अपने समय रूपी कंप्यूटर में डाले गए डेटा से ही आपके जगत का निर्माण हो रहा है। निश्चित ही कोई अपना जगत बिगाड़ना नहीं चाहता है, इसलिए कोई जानबूझकर तो खराब डेटा डाल नहीं रहा। लेकिन सबके विश्वों का हाल देखते हुए यह भी तय ही है कि मनुष्य ने अपने कंप्यूटर में तमाम प्रकार के गलत डेटा डाल ही रखे हैं। अब आप कहेंगे कि क्या बात करते हो, हमने तो ऐसे कोई खास ऊटपटांग डेटा डाले नहीं है कि हमारा विश्व इस कदर नियंत्रण से बाहर हो जाए। शायद आप अपनी समझ से ठीक भी कह रहे हैं, परंतु आपके विश्व का हाल देखकर आपको यह स्वीकारना ही पड़ेगा कि डेटा आपसे गलत डल ही गए हैं। और इस संदर्भ में आपके लिए यह सोचना बड़ा ज़रूरी है कि यदि ऐसा नहीं है तो फिर यह बताओ कि आपके द्वारा बड़ी सोच समझकर बनाया गया आप ही का विश्व आप ही के नियंत्रण में क्यों नहीं रह गया है। खैर, आप इस पर ज़्यादा दिमाग मत चलाओ, इसका कारण मैं बताता हूँ। यह बात सही है कि आप अपनी समझ से जो डेटा डाल रहे हैं वह अपने विश्व के उद्धार हेतु ही डाल रहे हैं, परंतु दरअसल आपकी समझ आपको धोखा दे रही है और सच कहूँ तो उस हेतु जवाबदार मैं ही हूँ। पर मैं भी क्या करूँ, मैं स्वयं नियम से बंधा हुआ हूँ। सो बेहतर है कि आप पहले मेरी कार्यप्रणाली के नियमों के बारे में जान लें। मैं आपसे कह ही चुका हूँ, मैं बड़ा उपद्रवी और चंचल हूँ और उस बारे में आगे आपसे कुछ कहूँ उससे पहले आप महान न्यूटन के गति के तीसरे सिद्धांत को याद कर लें, क्योंकि गति का अपना तीसरा सिद्धांत देते हुए स्पष्ट कहा है, every action has an equal and opposite reaction, यानी हर क्रिया की बराबरी पर उसके विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। मानना ही होगा कि इस युग में एक से एक महान व बुद्धिमान लोगों ने जन्म लिया है। एक साथ इतने महान लोग, वाकई कमाल हो गया है। मैं जानता हूँ कि इसके हजारवें भाग के बराबर भी पहले में एक साथ कभी पैदा नहीं हुए हैं। यूं भी इस बात का गवाह मेरे अलावा दूसरा कोई हो भी नहीं सकता। वैसे तो आपका वर्तमान जीवन स्तर देखकर आपको भी इस बात का अंदाजा हो ही रहा होगा, क्योंकि वाकई विज्ञान ने आपका जीवन स्तर कहाँ से कहाँ पहुँचा ही दिया है। चलो छोड़ो, अभी तो आप जरा क्रिया और प्रतिक्रिया यानी एक्शन और रिएक्शन के बारे में थोड़ा समझ लें और उस हेतु अपने चारों ओर एक पैनी नज़र घुमाएं। देखें कि पूरे ब्रह्मांड में जहां भी और जब भी कोई एक्शन होती है तो उसकी रिएक्शन भी अवश्य होती है, फिर चाहे वह एक्शन किसी भी रूप में हो। और सच कहूँ तो इन एक्शनों और रिएक्शनों के चक्कर में ही ब्रह्मांड में इतने परिवर्तन आते रहते हैं। ठीक वही नियम आप जिस धरती पर जी रहे हैं उस पर भी लागू होता है।
यहाँ पर भी हर क्रिया की बराबरी पर प्रतिक्रिया होती ही है। फिर वह दो कणों की आपस में टकराहट हो या दो केमिकल्स का मिलन हो, बात कभी भी एक्शन तक ही नहीं थमती, उसकी रिएक्शन भी होती ही है। चलो ब्रह्मांड व धरती की छोड़ो, वह तो आप जरा सा ध्यान देने पर समझ ही लेंगे। अभी तो यह समझो कि आपके विश्व में न्यूटन का यह नियम कहाँ प्रभावित करता है, क्योंकि आपका विश्व भी चलता तो न्यूटन के इसी एक नियम के आधार पर है, और वह इसलिए कि मैं स्वयं पूरी तरह से न्यूटन की गति के इसी सिद्धांत के आधार पर कार्य करता हूँ। अब इससे पहले कि मैं इस चर्चा को आगे बढ़ाऊं, आप थोड़ा इन एक्शन और रिएक्शनों को अच्छे से समझ लें। एक्शन वह है जो आप कोई इच्छित वस्तु पाने हेतु करते हैं या कुछ बड़ा ही निराला सोचकर करते हैं। यहाँ यह भी समझ लें कि यदि आपके द्वारा की गई एक्शन की कोई रिएक्शन ना होने वाली हो तो आप कुछ करें ही ना। समझें आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, यह आपकी एक्शन हुई। फिर आप उस हेतु प्रयास करते हैं, यह आपकी एक्शन का विस्तार हुआ। परंतु सोचो यदि आपके द्वारा की गई इन सारी एक्शन की रिएक्शन होने वाली ही ना हो, यानी परिणाम में आप आगे बढ़ने वाले ही ना हो, तो क्या आप कोई एक्शन करेंगे? कभी नहीं। आप कहेंगे कि हम पागल हुए हैं जो परिणाम आने ही ना वाला हो, फिर भी एक्शन करते चले जाएं। समझाऊं तो मानो आपको भूख लगी है और निश्चित ही भूख लगने पर आप खाना खाने का एक्शन करते हैं। भला क्यों? क्योंकि रिएक्शन में आपकी भूख शांत हो जाती है। यदि भोजन करने से पेट भरने वाला ही ना हो तो क्या आप इतनी सफा करेंगे? अर्थात यह रिएक्शन की लालच ही है जो आपसे एक्शन करवाती है। अब यह समझ गए हो तो थोड़ा विज्ञान की तरफ देखें। वह भी सारी एक्शन रिएक्शन की उम्मीद में ही करता है और बाहर से देखने में दोनों की सोच में समानता होते हुए भी विज्ञान सफल है और आप असफल हैं। विज्ञान ने हर क्षेत्र में चमत्कार कर दिखाया है, जबकि आपसे अपना छोटा सा जीवन तक ठीक से नहीं चल रहा है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि विज्ञान सब कुछ की गई एक्शन की रिएक्शन क्या आने वाली है, यह सोचकर कर रहा है, अतः वह इच्छित परिणाम पा रहा है। अर्थात यदि उसे पानी बनाना हो तो वह जानता है कि हाइड्रोजन के दो परमाणु व ऑक्सीजन के एक परमाणु को मिलाने से एक्शन के परिणाम की रिएक्शन में पानी बन जाएगा। बस इसी से वह सफल है। आप भी एक्शन तो रिएक्शन को ही ध्यान में रखकर करते हैं, परंतु किस एक्शन की क्या रिएक्शन होगी यह आप नहीं जानते हैं। इसलिए आप चाहते कुछ हैं और परिणाम कुछ और आ जाते हैं। आप चाहते तो पानी बनाना ही है, परंतु उस हेतु कोई अमोनिया नाइट्रोजन तो कोई हाइड्रोजन नाइट्रोजन मिला रहा है, परिणाम में पानी बन नहीं रहा है। कहने का तात्पर्य, आप अपने विश्व को सुखी व सफल बनाने हेतु जिन आधारों के आश्रय एक्शन किए चले जा रहे हैं, वे निश्चित ही आपकी चाहें पूरी करने में सक्षम साबित नहीं हो रहे हैं। चलो यह तो समझ लिया, पर यह बताओ कि किस एक्शन की क्या रिएक्शन आएगी, यह कैसे समझें? तो उस हेतु आपको मैं आपकी हर एक्शन पर क्या रिएक्शन देता हूँ यह समझना पड़ेगा। और यह मैं आपसे पहले ही कह चुका हूँ कि मेरे तल पर भी आपकी हर क्रिया की उसी की बराबरी पर प्रतिक्रिया होती ही है, यानी न्यूटन के गति के नियम से मैं भी बंधा ही हुआ हूँ। लेकिन मेरे स्वभाव से उपद्रवी होने के कारण आप इन एक्शन रिएक्शनों का तालमेल नहीं बिठा पा रहे हैं, क्योंकि मेरी सारी प्रतिक्रियाएँ विपरीत दिशा में हो रही हैं और आपके लिए मेरा यह विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया देना खास तौर पर समझने जैसा है, क्योंकि मेरा यह उल्टापन ना समझ पाना ही आपके जीवन के सारे उपद्रवों की एक बड़ी वजह है। मान लो कि आपने कक्षा में प्रथम आने की इच्छा का एक डेटा मेरे तल पर यह सोचकर डाला कि अब मैं आपकी इच्छा जान गया हूँ और आगे पढ़ाई में आपको कोऑपरेट करूँगा, अर्थात आपकी इच्छा को देखते हुए पढ़ाई करते वक्त अब मैं आपका ध्यान और कहीं डाइवर्ट नहीं करूँगा। परंतु आप नहीं जानते कि मेरे तल पर की गई हर क्रिया की मैं विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया देता हूँ। अतः आपने जैसे ही कक्षा में प्रथम आने की चाह का डेटा डाला नहीं कि मैंने तत्क्षण आप प्रथम आ पाएँगे कि नहीं की चिंता आपको पकड़ाकर प्रतिक्रिया दी नहीं। यहाँ तक तो ठीक, पर मेरा मूल स्वभाव तो मेरा ही रहेगा, उसका नटखटपन तो जाने वाला नहीं। तभी तो कहते हैं कि मन बड़ा चंचल है, मैं चाहे यूनिवर्स के कार्यरत हूँ या आपके विश्व में, सो यहाँ से तो आपकी मुसीबत शुरू होती है। ज़रा याद करो कि मैंने अपनी कार्यप्रणाली के बारे में आपसे क्या कहा था। मैंने कहा था कि यह यूनिवर्स मेरी इच्छा शक्ति से ही निकला है और बीतते समय के साथ इसका विस्तार भी होता ही जा रहा है। मैं यह भी कह ही चुका हूँ कि मैं अकेला नहीं बढ़ता, स्पेस मेरे समानांतर ही बढ़ती चली जाती है और यही मेरे और स्पेस के अस्तित्व में आने का नियम है, या यूँ कहूँ कि यही एग्रीमेंट हर कदम दोनों एहसास की कोख से निकले हैं। यह तो ठीक, परंतु आपके लिए महत्वपूर्ण यह है कि ठीक वैसे ही मैं आपके भीतर भी कार्यरत हूँ। यहाँ भी आपने अपने मनरूपी कंप्यूटर में डेटा डाला नहीं कि मैंने हाथों हाथ रिएक्शन देकर आपके मन में वह स्पेस पैदा करी नहीं, लेकिन मन के तल पर दिक्कत यह है कि वास्तव में तो वह स्पेस अस्तित्व में आई नहीं होती है, वह पड़ी तो फिर भी सिर्फ आपके मनरूपी विश्व में ही होती है। यानी आपने क्लास में प्रथम आने की इच्छा का डेटा डाल तो दिया है और मैं उसे आपके अस्तित्व में ले भी आया हूँ, परंतु आप वास्तव में प्रथम आ थोड़े ही गए हैं। कहने का तात्पर्य बात डेटा डालने की एक्शन और मेरे स्पेस में लाने की रिएक्शन से सलट थोड़ी ही गई है, बल्कि मेरे स्वभाव से तो बात यहाँ से शुरू ही हुई है। कहने का तात्पर्य मेरे रिएक्शन देने मात्र से इस पर पूर्ण विराम कहाँ लग जाता है। आपका डाला गया डेटा मेरे द्वारा रिएक्शन दिए जाने के बाद भी मेरे भीतर पड़ा ही रहता है और स्वभाव से नटखट मैं फिर हर बढ़ते समय के साथ इस संदर्भ में अपनी प्रतिक्रियाओं का विस्तार करता चला जाता हूँ और उसी से आप मेरे चक्रव्यूह में फंस जाते हैं। फिर तो मैं ऐसे ऐसे खेल दिखाता हूँ कि पूछे ही मत। आपने ज़रा पढ़ाई में ध्यान लगाने की कोशिश की नहीं कि मैंने इतना सब करने पर भी फर्स्ट आएँगे कि नहीं की चिंता पकड़ाई नहीं। किसी तरह उससे छुटकारा पाकर आपने दोबारा ध्यान लगाने की कोशिश करी कि मैंने आपको फर्स्ट आने के सपनों में खोने पर मजबूर कर दिया। फिर तो आप प्रिंसिपल से ट्रॉफी लेने से लेकर दोस्तों में रुआब झाड़ने तक के ख्यालों में खो जाते हैं। वहाँ से निकलो तो मैं फिर एक चिंता पकड़ा देता हूँ। अब तक पचासों से कह चुके हैं कि मैं फर्स्ट आऊँगा और नहीं आए तो सबके सामने बड़ी बेइज्जती होगी। यानी आपके द्वारा डाले गए एक डेटा के बदले में मैं समय के साथ इतनी रिएक्शन देता हूँ कि कोई भी थक जाए, और फिर उन रिएक्शनों की भी इतनी बेशुमार रिएक्शन देता हूँ कि अच्छे से अच्छा चक्कर खा जाए। यानी मैं एक नहीं हजार उपाय करूँगा, पर आपको पढ़ने तो नहीं ही दूँगा। फर्स्ट आने की छोड़ो, एक बार बेवजह का डेटा मेरे भीतर डालते ही मैं आपको पिछली बार से भी कम मार्क्स दिलवा कर ही दम लूँगा।
बस यही आपके साथ अपने मनरूपी कंप्यूटर में बिना सोचे समझे डाले हर डेटा का अंतिम परिणाम हो रहा है। अतः थोड़ा इसके विपरीत भी सोचो। मानो एक विद्यार्थी है जिसे पढ़ने में रस है, उसे पढ़ने में मज़ा भी आ रहा है, लेकिन उसने अपने मनरूपी कंप्यूटर में फर्स्ट आने का या अच्छे मार्क्स से पास होने का कोई डेटा नहीं डाल रखा है। अब जब डेटा डाला ही नहीं है तो उसकी कोई रिएक्शन भी नहीं होगी, मुझे मौका ही नहीं मिलेगा। सो वह जब भी पढ़ने बैठेगा उसका मन पढ़ाई में लग ही जाएगा। परिणाम में उसने चाहा भले ही ना हो, परंतु वह फर्स्ट आ ही सकता है। और इस एक उदाहरण के बाद शायद अब आप मेरे साथ बगैर कारण के प्रयोग करने से बचेंगे। मैं कबूलता भी हूँ और मेरी कही बातों से सिद्ध भी हो ही रहा है। मैं वास्तव में स्वभाव से बड़ा ही उपद्रवी हूँ। मेरे उपद्रव का आलम तो यह है कि आपने बंदर का सोचा नहीं कि मैंने उछलता बंदर आपके अस्तित्व में लाया नहीं। खैर, मेरी उपद्रवी कार्यप्रणाली तो आपने समझ ली। अब आपके लिए सोचने वाली बात यह है कि एक छोटे से डाले गए स्वाभाविक डेटा का यह हाल हो जाता है, तो आपके द्वारा डाले गए बड़े-बड़े डेटा का मैं क्या हाल कर देता होऊँगा। मान लो आप कक्षा में फर्स्ट आने के लिए चर्च में जाकर कुछ मन्नत मांगते हैं, सोचते हैं कि ऐसा करने से आपका विश्वास बना रहेगा, या हो सकता है पादरी का आशीर्वाद ही काम आ जाए। परंतु यह सारी एक्शन आप अपनी सोच से कर रहे हैं। मैं तो इन सब बातों से सीधा सीधा यह समझता हूँ कि फर्स्ट आने के लिए आपकी काबिलियत या मेहनत पर्याप्त नहीं, तभी आप चर्च में आसरा लेने पहुंचे हैं। बस मैं चर्च जाने की क्रिया की प्रतिक्रिया के रूप में आपका विश्वास ही कमजोर कर देता हूँ, और एक बार विश्वास ने साथ छोड़ दिया फिर आप क्या खाक फर्स्ट आ पाएंगे। और फिर बीतते वक्त के साथ तो मैं अपनी रिएक्शन देते रहने की आदत के कारण आपका अपने पर से विश्वास इस कदर उठा देता हूँ कि उस वर्ष आप फेल ना हो जाएं, यही काफ़ी है। और कुछ नहीं तो यह तो तय ही है कि उस वर्ष परिणाम आपकी मेहनत और क्षमता से कई गुना कम आएगा ही। अतः यह बात हमेशा ध्यान रखना कि मैं उन लोगों की बड़ी बुरी गत करता हूँ जो अपनी योग्यता या समझ के अलावा अन्य किसी पर भरोसा करने का डेटा मेरे कंप्यूटर में डालते हैं, क्योंकि मेरे कंप्यूटर की कार्यप्रणाली बिल्कुल सीधी और साफ है। इसमें एक आप हैं जिनका मैं सेवक हूँ और बाकी सब मेरे लिए दूसरे हैं, फिर चाहे वह आपके परिवार वाले हों या आपके मित्र, आपके बॉस हों या भगवान, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने अन्य किसी पर भरोसा किया नहीं कि मैंने आपसे आपका विश्वास छीना नहीं, और फिर इस खोए विश्वास के कारण ही आप एक के बाद एक असफलता का मुंह देखते चले जाते हैं। और आपको याद होगा कि इन्हीं सब उलझनों से बचने हेतु मैंने आपको इस संसार की त्रिगुणी माया यानी थ्री डायमेंशन थ्योरी के बारे में बताया था, और उस अनुसार चलें तो स्कूल में पढ़ाई के तीन ही कारण हो सकते हैं। पहला, आपको पढ़ने में मज़ा आ रहा हो तो, दूसरा, पढ़ना आपके जीवन के लिए आवश्यकता हो तो, और तीसरा यह है कि उससे महत्वपूर्ण आप कुछ नहीं कर सकते हो तो, यानी आप में किसी भी क्षेत्र की कोई कला ना हो तो।
परंतु जवाब में या डिग्री के लिए या मजबूरीवश या समाज में दिखाने हेतु या उपद्रव करने को मिलेंगे इस हेतु या ऐसे ही अन्य किसी हजार कारणों से आप पढ़ रहे हैं, तो फिर तो इसके नकारात्मक परिणाम जीवन में आपको भोगने ही पड़ेंगे। आप मेरे द्वारा साधारण जीवन जीने पर मजबूर कर ही दिए जाएंगे। चलो शायद यह सब आप समझ गए होंगे। सो अब आगे मैं अपने एक्शन रिएक्शन के अन्य तरीकों के बारे में बताऊं। आप अपना एकांत काटने हेतु अपने विश्व में दूसरे को प्रवेश देते चले जाते हैं और वह भी बिना यह समझे कि इससे आपका क्या होगा। लेकिन आप यह जानते ही नहीं कि यह प्रकृति के बने नियम के विरुद्ध है। और सच कहूँ तो सारे मनुष्य के जीवन में मचे तूफान का यह एक सबसे बड़ा कारण है। दरअसल यहाँ आपके लिए सिर्फ आपका विश्व है और आपको सिर्फ अपने विश्व में जीना है। आपको सुख व सफलता के साथ उस विश्व में कैसे जीना है यह निर्णय भी आपको करना है और इस हेतु प्रयास भी आपको करने हैं। यदि आप मेरे कई उपद्रवों से बचना चाहते हैं या जीवन को वाकई आनंददायक बनाना चाहते हैं तो यह अच्छे से जहन में बिठा लें कि आपके विश्व से कोई दूसरा विश्व एक नहीं हो सकता है, यानी कि यहाँ कभी भी दो विश्व एक साथ नहीं रह सकते हैं। हाँ, ऐसे दो व्यक्तियों के विश्व एक हो सकते हैं जो अपने विश्व के संपूर्ण मालिक हों, परंतु यहाँ भी सवाल यह है कि जो अपने विश्व के संपूर्ण मालिक हो उन्हें दूसरे विश्व के सहारे की आवश्यकता ही क्या। इसका अर्थ यह मत निकाल लेना कि एक मनुष्य को दूसरे से कोई संबंध रखना ही नहीं चाहिए। नहीं, संबंध रखने चाहिए और रखने ही पड़ते हैं, पर कितने? उस हद तक जहां दोनों एक दूसरे की ज़रूरत पूरी करते हों। बहुत हुआ तो एक दूसरे को सहयोग कर आगे बढ़ा सकते हों तब तक। इसमें भी कुछ आगे बढ़कर सोचें तो कुछ कर्तव्य कर्म निभाने तक, अन्यथा बाकी तमाम मामलों में आपका विश्व अलग और दूसरों का विश्व अलग। फिर चाहे वह माता पिता हो या बच्चे, मित्र हो या बॉस, सबके साथ ऊपरा ऊपरी तक ठीक है। अर्थात आप किसी का हित करें, किसी के साथ रहें, सबके साथ गए, नाचे खेलें कूदें, उनके प्रति अपने कर्तव्य निभाएं, उसमें कोई हर्ज नहीं। परंतु अपनी बुद्धि के बहकावे में आकर उनमें से किसी को भी अपने विश्व का हिस्सा कभी मत बनाएं। मेरी यह चेतावनी याद रखें कि नियम विरुद्ध की यह कोशिश आपको तहस नहस कर देगी। आपकी बुद्धि आपको समझा देगी कि किसी को आपके विश्व में समाया नहीं तो आपके प्रेमपूर्ण स्वभाव और भावनाओं का क्या हो। ऐसा कैसा संकुचित मन कि आप किसी को अपने दिल में बसा भी नहीं सकते। अब इसमें संकुचितता कहाँ से आ गई? जो नियम है वह नियम है, दूसरे का अपना विश्व है और उसे ही अपना यह विश्व बनाना और संभालना है। वैसे ही आपका अपना विश्व है जिसे बनाना और संभालना दोनों आपको है। और फिर यह प्रेम और भावना वगैरह सब बुद्धि के उपजाऊ शब्द हैं। मेरे लिए इसका मतलब तो सिर्फ इतना ही है कि आप अपने अलावा दूसरे को अपने विश्व में घुसेड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अतः मैं तो आपसे यह डेटा डालते ही अपने विश्व से उपद्रव मचा दूंगा। और फिर कोई भी व्यक्ति दूसरे को अपने विश्व में समाने की कोशिश ही क्यों कर रहा है? इसका अर्थ स्पष्ट है कि उसे अपना विश्व अधूरा लग रहा है और जिसे वह दूसरे को शामिल कर पूरा करने की कोशिश कर रहा है। और आज के बाद आप गौर करना कि जिसका विश्व जितना अधूरा उतना ही वह दूसरों को अपने विश्व में समाने हेतु ललाए। अब सवाल यह है कि आप तो दूसरों को अपने बनाते हुए उसे अपने विश्व में शामिल करने का डेटा डाल देते हैं और इधर मैं नटखट यह जानते हुए कि यह वास्तव में संभव नहीं है, फिर भी आपके डाले गए डेटा को सहयोग कर उस व्यक्ति को आपके विश्व में प्रकट कर देता हूँ। फिर तो बढ़ते समय के साथ उस एक डेटा के सहारे आपके उससे संबंध मजबूत करता चला जाता हूँ। इतना ही नहीं, फिर तो धीरे धीरे कर आपसे उसके विश्व में दखलंदाजी करवाना भी शुरू करवा देता हूँ। उधर दूसरा भी कुछ ऐसा ही प्रयास प्रारंभ कर देता हूँ। यह देख उत्साहित हुआ मैं दोनों को एक दूसरे के प्रति अपेक्षाओं के धागों में पिरोना शुरू कर देता हूँ और हद तो तब कर देता हूँ जब जिसे आपने अपने विश्व में जगह दी होती है, उसके दुख, उसकी चिंता, उसका स्वास्थ्य, सबका असर आपके विश्व पर दिखाना शुरू कर देता हूँ। बस इसी से आपका विश्व तहस नहस हो जाता है। और मेरी इस बात का सबूत चाहते हो तो थोड़ा अपने ही अनुभवों में झांक के देख लो। आपको तत्क्षण एहसास हो जाएगा कि जिसे आपने अपने विश्व में जगह नहीं दी है उसके दुख दर्द में मैं आपको कभी विचलित नहीं करता हूँ। आपकी परेशानी का सबब वे ही लोग हैं जिन्हें आपने अपने विश्व में जगह दी हुई है। यह तो ठीक, चलो समझें कि हर मनुष्य का अपना विश्व है, अतः उनको अपने विश्व में समाने की कोशिश के दुष्परिणाम भोगने पड़ते हैं। लेकिन मेरे उपद्रवों की इंतहा तो यह कि जानकारियाँ और विचारों का डेटा डालने पर भी मैं ऐसे ही गंभीर परिणाम लेकर आता हूँ। कई लोग बैठे बिठाए ज़रूरत ना होने पर भी हार्ट अटैक और कैंसर जैसी बीमारियाँ क्यों होती हैं या किसे होती है के बारे में पढ़ते रहते हैं। वे समझते हैं कि वे अपने स्वास्थ्य के प्रति सजगता बरत रहे हैं, परंतु मेरे उपद्रव की भाषा ही निराली है। आपकी बुद्धि और मेरा कोई कम्युनिकेशन नहीं है। मेरी अपनी भाषा है और मैं उसी के अनुसार बरतता हूँ, और वह भी ऐसी कि आपके द्वारा जानकारियाँ एकत्रित करने को मैं आपकी चाह के तौर पर लेता हूँ। समझता हूँ कि कैंसर या अन्य बीमारियों को आप अपने विश्व में जगह देना चाहते हैं। बस मैं आप ही की बुद्धि के सहारे कैंसर की बीमारी फैलाने वाली कोशिकाओं को सक्रिय करने की कोशिश में लग जाता हूँ। यही कारण है कि प्रायः आप जिस वस्तु से बचने के प्रयास करते हैं, मैं उसी वस्तु को आपके विश्व में निकट लाता चला जाता हूँ, क्योंकि आपकी बचने की कोशिश भी मेरे लिए तो एक डेटा ही है। मैंने कहा ना कि आपकी हर रिएक्शन की मैं विपरीत दिशा में बराबरी पर प्रतिक्रिया देता हूँ। यही नहीं, बढ़ते समय के साथ उन प्रतिक्रियाओं की भी हजार प्रतिक्रियाएं देने से नहीं चूकता। यही मेरे भीतर डेटा डालने का नियम है और इससे मैं कभी नहीं चूकता। और मुझे यह स्वीकारने में ज़रा भी हिचक नहीं कि मेरे इसी स्वभाव के कारण आपके ये हाल हैं, लेकिन उसमें मुझे दोष देना भी गलत है। यह मेरा स्वभाव है और आपको इसे पहचान कर ही एक्शन करनी चाहिए। यदि पोटेशियम साइनाइड जहर है तो है, आपको ना सिर्फ उसे पहचानना होता है कि यह जहर है, बल्कि फिर उसे खाने से बचना भी होता है। ठीक वैसे ही आपको यह भी समझना होगा कि मेरी तमाम रिएक्शन उल्टी दिशा में आती है और मैं ही आपके जीवन को नियंत्रित किए हुए हूँ। अतः आपको कुछ भी कर उन रिएक्शनों को पहचानना भी रहा और उनसे बचना भी रहा। सो सौ बातों की एक बात यह है कि मेरी कार्यप्रणाली को पहचाने बिना समझे और जब तक अत्यावश्यक ना हो मेरे भीतर कोई डेटा डाले ही मत। मेरी विपरीत दिशा में की जाने वाली प्रतिक्रियाओं को जाने, समय के साथ प्रतिक्रियाओं के होने वाले विस्तार को समझें।
और यह सब ध्यान में रखते हुए कम से कम आज के बाद कोई भी डेटा अकारण अपने मनरूपी कंप्यूटर में मत डालें। अपनी हार्ड डिस्क को कैपेसिटी से काफ़ी कम भरें ताकि मेरी तेज़ गति आपके विश्व में बनी रहे, क्योंकि मेरी तेज़ गति ही आपके विश्व को फला फुला सकती है। दरअसल आपका विश्व मेरे लिए एक एक्सप्रेस हाईवे है, वहाँ पर गति धीमी हुई नहीं कि एक्सीडेंट हुए नहीं। अतः यह अच्छे से समझ लें कि आपके जीवन में रोज़ रोज़ जो हज़ारों एक्सीडेंट हो रहे हैं वे सिर्फ मेरी गति मंद पड़ने के कारण हो रहे हैं और मेरी गति मंद हो रही है हार्ड डिस्क में ओवर कैपेसिटी डेटा भर देने के कारण, और उस पर मैं अपने उपद्रवों से उन डाले गए डेटा को हज़ार गुना कर रहा हूँ। सो अलग। अतः उम्मीद करता हूँ कि अब तक आप अपने विश्व का जो हाल है तथा उस हेतु मेरे द्वारा समझाए गए अब तक के सारे कारणों और नियमों को भली भांति समझ गए होंगे। दोस्तों, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करना। Thank you so much guys for watching this video.